दोस्तों, आपका पार्ट टू JioMart मॉडल के बारे में हम डिस्कस करेंगे यहाँ पर। आपका स्वागत है। रिटेल सेक्टर के अंदर कैसे किस तरह की चेंजेस आएँगी, किस तरह की क्रांति आएगी, जिस तरीके से जियो ने टेलीकॉम मार्केट के अंदर, टेलीकॉम इंडस्ट्री के अंदर रादर इन्होंने बहुत जिस तरह की ट्रांसफॉर्मेशन दी है, अब मैसिव ट्रांसफॉर्मेशन दी है, सारे रूल्स चेंज कर डाले, तो जिस तरीके से काफ़ी सारे प्लेयर्स बाहर हो गए, उसी तरीके से ये रिलायंस रिटेल सेक्टर के अंदर भी ऐसा कुछ होने वाला है। इसकी पूरी तैयारी कर ली गई है और इसमें बहुत कंक्रीट तैयारी की है। मैंने जब ये रिपोर्ट पढ़ी तो मुझे वाकई हैरत हुई कि इतना फुल प्रूफ प्लान कैसे हो सकता है, तो लेकिन ये हुआ है और ये बहुत स्ट्रेटजी के साथ आगे बढ़ रहे हैं, बहुत डीप पॉकेट्स के साथ आगे बढ़ रहे हैं। तो ये किस तरह से करते हैं, हम इसके पार्ट टू में एनालिसिस डिस्कस करेंगे। हमने जिस तरीके से स्मार्ट पॉइंट नेटवर्क की बात की है, स्ट्रेटजी की बात की, चलिए शुरू करते हैं। इसमें हमने अभी तक बात की, हमने मॉर्गन स्टैनली की रिपोर्ट का इसमें हवाला दिया, हमने जियो मार्ट का दिया, इस तरह से थोड़ा सा बात किया, थोड़ा सा फीचर्स के बारे में बात की, जिस तरीके से हमने OMNI नेटवर्क के बारे में बात की, OMNI नेटवर्क को हमने अच्छे से समझाया लास्ट लेक्चर में, और जिस तरीके से JioMart मॉडल के बारे में हमने बात की कि ये फ्यूचर स्टोर्स के आने के बाद इसके बिग प्लान्स हैं, उसके बाद ये कैसे कैटलिस्ट की तरह काम करेगा। चलिए हम इसके आगे शुरू करते हैं। तो इसमें जो कैटलिस्ट की तरह या इसको कह लें कि centralised procurement and delivery from, यानी कि एक केंद्र बना देंगे ये जहाँ से प्रोक्योरमेंट होगी। और जिस तरीके से आप एग्जांपल लें, जिस तरह से फ्लिपकार्ट और अमेज़ॉन के अंदर होती है, आपके पास एक पोर्टल है, आपके पास एक डिजिटल प्लेटफॉर्म है, आप उसके अनुसार आप पूरे हिंदुस्तान में जिस तरीके से आप शॉपिंग करते आए हैं, जिस तरह से रिवोल्यूशनाइज किया है इन इन दोनों ऑर्गेनाइजेशंस ने, तो जिस तरीके से किया है, तो एक सेंट्रलाइज प्लेटफॉर्म मिल जाएगा पूरी रिलायंस को जियो मार्ट के तहत। जो पहले रिलायंस रिटेल था, लाइफस्टाइल, फैशन और ये इलेक्ट्रॉनिक्स को लेकर, ये सब एक रूफ के अंदर आ जाएगा और बहुत प्रोफेशनली एक दूसरे एक रूफ के अंदर आएगा, जिसकी जो रीच होगी, जो रिलायंस जो रिटेल एनालिस्ट ने कहा है कि जियो मार्ट जो है एक ऑर्डर जो इसको भी एक मिले हैं, सब प्रूवन फैक्ट, इन्होंने अपनी एनुअल रिपोर्ट में भी लिखा है कि चार लाख पर डे इनको ऑर्डर्स मिल रहे हैं। तो ये इंडिकेट जो मुकेश अंबानी जी ने ये कहा था, जो रिलायंस के चेयरमैन भी हैं, इन्होंने कंपनी एजीएम में जुलाई में कहा था कि जो पर डे होगा वो लाइकली होंगे कि शायद ढाई लाख के आसपास हमें मिल जाए, लेकिन उनको भी इन्होंने सरप्राइज़ कर दिया, चार लाख ऑर्डर्स हैं। लेकिन एक फ्लिप साइड है इसका, और वो ये है कि जिनका एवरेज ट्रांजैक्शन वैल्यू है जियो मार्ट की पाँच सौ रुपये ऑन एन एवरेज इतना आया है। और बेसिकली इसका क्या मतलब है, लेकिन ये जो है ये bound to go up in fashion, lifestyle and electronics जब वो कन्वर्ज हो जाएगा एक ही फोरम में। जिस तरीके से एक प्राइस वॉर चली थी टेलीकॉम इंडस्ट्री में, उसी तरीके से प्राइस वॉर चलेगी, और ये अमेजॉन को मद्देनजर रखते हुए किया जा रहा है। पहले बीच में अमेजॉन को साथ लाने की बात भी थी, तो अब इसको भी हम आगे देखेंगे। तो उसका हम डेटा एनालिसिस कर लेते हैं पहले, ताकि हमें पिक्चर जो है बहुत अच्छे से समझ में आ जाए। तो फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी के लिए जो रिलायंस रिटेल था, इसके जो आउटलेट्स हैं, जैसे कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स में जो आउटलेट्स हैं, इसके आठ हज़ार छः सौ एक हैं अभी, फैशन और लाइफस्टाइल के दो हज़ार तीन सौ छियासी हैं, ग्रॉसरी के सेवन नाइन्टी सेवन हैं। और इसमें जो था कि seventy three percent of its nearly बारह हज़ार स्टोर्स जो था, ये इसका बारह हज़ार स्टोर्स के करीब करीब जो है ये सारे मिला करके इसमें आपका तिहत्तर परसेंट जो है वो रिलायंस का है। तो आप लगा सकते हैं कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर कितना बड़ा इन्होंने प्लेटफॉर्म ऑलरेडी बना लिया है। अभी इसको और सेंट्रलाइज करके जियो मार्ट के अंदर ले आएँगे। तो और इसके बाद फैशन और लाइफ स्टाइल के ट्वेंटी परसेंट करीब है इनके पास अभी ऑलरेडी एग्जिस्टिंग मार्केट शेयर, और ग्रॉसरी का सिक्स पॉइंट एट परसेंट। तो ग्रॉसरी में बहुत तूफान आने वाला है और कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स में आएगा, फैशन लाइफस्टाइल में आएगा। तो जब ये सब हो जाएंगे तो जो इनका फ्लिप साइड अभी दिखा रहा है पाँच सौ पर ऑर्डर, ये मैसिव राइज करेगा। जिस तरीके से अमेजॉन ने पैसे बनाए हैं, जिस तरह से फ्लिपकार्ट ने पैसे बनाए हैं, जिस तरह से वॉलमार्ट इंटरेस्टेड हो गया है, तो जिस तरीके से ये सारी चीज़ें होंगी उसमें जो है होगा रिटेल के अंदर काफ़ी मैसिव आएगा। इससे जो अभी रिटेल से जुड़े हुए लोग हैं उनके ऊपर संकट आना तय है और उनकी चिंता स्वाभाविक है रोज़गार को लेके, क्योंकि ये प्राइस वॉर होगा, प्राइस वॉर में होगा कंज्यूमर को बेनिफिट होगा, जो प्रोड्यूसर है उसको भी बेनिफिट हो सकता है, लेकिन इसमें प्राइस वॉर में जो अभी जो रिटेल से जुड़े हुए हैं उन लोगों के आगे दिक्कत आने वाली है। तो नोट जो है इसमें एक इंपॉर्टेंट बात है कि जो स्टोर जो फैशन और लाइफस्टाइल के हैं वो आउटलेट अभी इनके जॉइंट वेंचर्स के अंदर हैं। तो जाहिर सी बात है रिलायंस का जॉइंट वेंचर अगर अभी जॉइंट वेंचर किसी के साथ हो तो वो जाहिर है कि थोड़े से टाइम के बाद वो रिलायंस का पार्ट बन जाएगा। तो जैसे अब इनका मेथड क्या है ये सब करने का, तो इन्होंने पहले से ही टाई अप कर लिया था। मैं खुद इसमें बड़ा पढ़ते वक्त बड़ा इस तरह से कह रहा इनकी प्लानिंग के ऊपर एक तरीके से एडमिरेशन है कि इन्होंने इतनी फुल प्रूफ प्लानिंग की है, इतना इन्होंने होमवर्क किया है। तो उनका मेथड ये था कि इन्होंने पहले ही टाई अप कर लिया फेसबुक और व्हाट्सएप के साथ। फेसबुक ने जिस तरीके से इन्वेस्टमेंट की है जियो के अंदर, तो इंक्रीज ऑर्डर फ्लो, तो ये आपको खुद एसएमएस करेंगे। जिस तरह से हमने OMNI चैनल मार्केटिंग की बात की थी पिछले लेक्चर में, ये उसको ही बढ़ाएंगे आगे। तो ऑन बोर्ड मोर किराना पार्टनर्स को रखेंगे, ये बहुत ऑब्वियस था। तो इसके बाद स्मार्ट पॉइंट्स बनाने की इन्होंने बात की है। तो इसमें क्या होगा कि जो फर्म्स होंगे आपके नेबरहुड स्टोर कॉन्सेप्ट के ऊपर रिलायंस काफ़ी काम कर रहा है, अभी भी काम कर रहा है। इन्होंने पायलट प्रोजेक्ट्स भी शुरू किए थे, उसमें इनको सक्सेस मिली है। तो जो स्मार्ट पॉइंट नेटवर्क था, एसपीएन जो था, ये सेटअप हो गए थे पैंतालीस दिन से भी कम में। जो डिज़ाइन कॉन्सेप्चुअलाइज हो गया था, ये डिज़ाइन हो गया था और ये लॉन्च भी कर दिए गए थे। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि रिलायंस कितनी तेज़ी से काम कर रहा है इस जियो मार्ट के आइडिया को लेकर, कितनी स्मार्टनेस और कितनी एक तरह की बेसब्री है और कितनी इनकी प्लानिंग फुल प्रूफ है, जिस तरीके से ये स्मार्ट पॉइंट नेटवर्क को आगे बढ़ गए। पायलट प्रोजेक्ट में इनिशिएट करते हैं, उसके बाद उसकी सक्सेस को ये रिप्लिकेट कर देते हैं बड़े मॉडल पे जाके। तो ये बहुत अच्छी स्ट्रेटजी है। तो विद नेबरिंग अठारह नेबरिंग स्टोर के साथ इन्होंने शुरू किया था, जो थाने, नवी मुंबई, कल्याण एरियाज़ के नियर मुंबई ये सब काम कर रहे थे। इनका रिजल्ट बहुत अच्छा है, तो इन्होंने इसको आगे बढ़ा देना है। तो JioMart मॉडल जो है बेसिकली जो इसका एम है वह है एक सस्टेनेबिलिटी बढ़ाना, अग्रेसिवली बढ़े तो उसके लिए भी ये रिलायंस तैयार है, हमेशा रहती है, और एम्बुश करना पड़े मार्केटिंग के अंदर तो उसके लिए भी तैयार होगी। तो एम्बुश में जो जो लोग इसके जो भुगतेंगे इसे, उन लोगों के ऊपर संकट है और ये जेन्युइन संकट है और बहुत बड़ा संकट है। तो एम्बुश मार्केटिंग का रूल है, कैपिटलिस्ट इकोनॉमीज में ये रूल होता है। और जिस तरीके से मार्केट टेक ओवर्स होंगे, जिस तरह से ग्रोसरी रिटेल मार्केट में भूचाल।
पूरी पूरी संभावना, पूरी पूरी तैयारी कर ली गई है। इसकी जो स्ट्रैटेजी है वो ये है कि इसमें कोई सीक्रेट नहीं है कि एक्सपेंशन जाएँगे पूरी कंट्री में। तो जियो मार्ट जो था पहले ये 200 सिटीज़ में इनका पायलट प्रोजेक्ट की तरह इसको इन्होंने स्ट्रैटेजी के तौर पे अपनाया। उसके बाद इन्होंने जो एम किया था वो तो कैप्चर का अनटैप्ड रिटेल मार्केट को, फिर कंजम्पशन पोटेंशियल को बढ़ाना है कंट्री के अंदर, यानी आपको जो चीज़ नहीं भी चाहिए वो भी आपको देंगे। जिस तरीके से आप ऑनलाइन शॉपिंग करने जाते हैं तो you end up buying what you are not even, आप उसको क्लोज करते हैं, वो आपको भेजते रहते हैं रिमाइंडर्स, आपके विश लिस्ट में ऐड करा देते हैं, तो आपकी कंजम्पशन ऑटोमेटिकली बढ़ जाता है। ये कैपिटलिस्ट इकोनॉमी का ट्रस्टेड पैटर्न है और ये उनकी मेथडोलॉजी का एक बहुत अहम हिस्सा है। और इसके बाद जो फिजिकल स्टोर्स को ये ज़्यादा यूज़ करेंगे और डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पर इनकी ज़्यादा तवज्जो रहेगी और B to B channel, business to business channels पर ये लोग बहुत काम करेंगे। तो मुकेश अंबानी जी ने जिस तरह से इंडिकेट किया था कि रिलायंस रिटेल और जियो मार्ट है, इनमें स्ट्रॉन्ग इंटरेस्ट शो किया है ग्लोबल स्ट्रेटेजिक और फाइनेंशियल इन्वेस्टर्स ने भी। तो पैसे की कोई कमी नहीं आने वाली, ना सिर्फ इंडिया से, ना सिर्फ रिलायंस के पास ऑलरेडी इतना है, लेकिन इसमें फाइनेंशियल इन्वेस्टर्स अब्रॉड से भी इंटरेस्टेड हैं, तो वो भी इंडक्ट किए जाएंगे। तो आप लगा लीजिए रिलायंस का फाइनेंशियल मसल कितना बड़ा होने वाला है। और स्पेकुलेशन जो है ये पहले जो था कि एक रिफ्ट, एक तरीके की रिफल हो रही थी, रिफ्ट होने वाला था अमेज़ॉन भी, इसमें एक तरह का रूमर आ गया था कि अमेज़ॉन भी इन्वेस्ट करेगा रिलायंस फ्यूचर कंबाइन में, पर अभी ऐसा नहीं लगता है, लेकिन फ्यूचर में हम पता नहीं इसका कैसे होगा। हो सकता है ये साथ आ जाएं, अगर ये साथ आ जाएंगे तो ये बहुत ग्लोबली जा सकते हैं। जिस तरीके से आईपीओ लेके आने वाला है जियो का न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज में, रिलायंस इसकी बहुत अच्छी प्लानिंग है और जिस तरीके से आएगा तो you never know ये कि रिलायंस किस तरीके से अगला टर्न करेगा। और जिस तरीके से अमारको के साथ डील हुई है तो ये बहुत कुछ होने वाला है। तो ये स्ट्रेटजी है तो बेसिकली ये आपका रिटेल सेक्टर को पूरी तरीके से रिवोल्यूशनाइज कर देगा, एक क्रांति आ जाएगी उसमें और बहुत मैसिव चेंजेस देखने को मिलेंगे। चलिए, thank you so much for listening. नमस्कार दोस्तों।